हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD job में। 1544 Permanent Posts सरकारी नौकरी की बात करेंगे इस वीडियो में। सहायक अध्यापक एलटी का पद रहेगा। आयु सीमा 21 से लेकर 42 वर्ष तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकेंगे। तो चलिए देख लेते हैं बाकी चीजें नोटिफिकेशन में कैसे आवेदन करना रहेगा। वेतनमान आप लोगों को बता दूं, लेवल 7 के अकॉर्डिंग सैलरी रहेगी, 44,900 बेसिक पे रहेगी और उसके बाद जो है जो सरकारी भत्ते होते हैं यदि इनको शामिल किया जाए तो सैलरी आपकी लेवल 7 के अकॉर्डिंग 1,42,400 तक रहने वाली है। नेक्स्ट जो है शैक्षणिक योग्यता की अगर हम बात करें तो सहायक अध्यापक या सहायक अध्यापिका सामान्य के लिए क्वालिफिकेशन कही गई है। किसी भी जो है भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र एवं इतिहास विषय में से किसी किन्हीं दो विषयों के साथ स्नातक की उपाधि, परंतु उक्त दो विषयों में से एक विषय तृतीय वर्ष तथा शेष एक विषय द्वितीय तक अनिवार्यतः रहा हो, यानी कि आपने दो साल तो कम से कम पढ़ा ही हो। साथ में जो है बीएड की उपाधि आपकी होनी चाहिए। बीए बीएड वाले भी जो है अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है मैथ्स की vacancy है, तो इसमें भी जो है यही है कि ग्रेजुएशन में आपने दो सब्जेक्ट जो हैं पढ़े हों जो यहाँ पर लिखे गए हैं, जैसे कि भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से एक गणित एवं दो भौतिक विज्ञान विषयों के साथ विज्ञान स्नातक की उपाधि, परंतु तृतीय वर्ष में गणित अथवा भौतिक विज्ञान विषय तथा प्रथम दो वर्षों में गणित और भौतिक विज्ञान तो रहा ही हो और साथ में बीएड। नेक्स्ट जो है विज्ञान की vacancy है, हिंदी की vacancy है भाषा में, संस्कृत की vacancy है, उर्दू की है, अंग्रेजी की है, कला की vacancy है, फिजिकल एजुकेशन टीचर की है, संगीत की vacancy है। तो संगीत में जो है आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए और साथ में बीएड मांगा गया है संगीत में। होम साइंस के लिए भी, यानी जो भी सब्जेक्ट हैं उसमें ग्रेजुएशन के साथ में आपकी बीएड होनी चाहिए। वाणिज्य कॉमर्स के कैंडिडेट के लिए भी vacancy है स्नातक, और यहाँ पर भी जो है वो बीएड कंपलसरी है। और दूसरा ऑप्शन मैंने आपको बता दिया कि बीए बीएड वाले, बीएससी बीएड वाले जो है बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब देख लेते हैं vacancy जो है किस राज्य की है, कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं, क्या बाहरी राज्य के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे या नहीं। तो यहाँ पर 1544 जो है पद हैं। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन की ओर से जो है ये विज्ञापन जारी हुआ है। सीधी भर्ती के अंतर्गत माध्यमिक शिक्षा विभाग उत्तराखंड में गढ़वाल मंडल और कुमाऊं मंडल, इन दो मंडल से जो है vacancy आई है सहायक अध्यापक एलटी की। प्रारंभ तिथि आवेदन की 22 मार्च है, यानी अभी दो दिन बाद ही जो है आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे। 12 अप्रैल जो है वो last date रहेगी। तो ये vacancy बिल्कुल सरकारी है, परमानेंट vacancy है। 1544 कुल रिक्त पदों पर चयन हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं और ये मेन वेबसाइट का लिंक है जहां से आवेदन आप कर पाएंगे।
तो गढ़वाल मंडला अंतर्गत 60 प्रतिशत सीधी भर्ती सामान्य शाखा की है, सहायक अध्यापक की भर्ती, और महिला वर्ग की जो है अलग है, ठीक है। महिला वर्ग के लिए जो है अलग से रिजर्व है, जितने भी सब्जेक्ट हैं सभी में। बाकी जो है लिंक आप लोगों को जरूर शेयर किया जाएगा ताकि आप ये पीडीएफ फाइल को पढ़ सकें, जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहेंगे, क्योंकि 128 पेज हैं और एक ही वीडियो में 128 पेज जो है वो देख पाना थोड़ा मुश्किल है। तो मेन जो चीज़ें हैं वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। और नेक्स्ट जो है लिखित प्रतियोगी परीक्षा होगी और उसका पाठ्यक्रम जो है यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद आयु सीमा की अगर हम बात करते हैं तो आयु सीमा जो है न्यूनतम 21 वर्ष और अधिकतम 42 वर्ष होनी चाहिए। आवेदन के लिए पात्रता, अब यहाँ पर जो है ध्यान देना है आप लोगों को कि अभ्यर्थी का उत्तराखंड राज्य में स्थित किसी सेवा योजन कार्यालय में आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम तिथि तक पंजीकरण रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है। अभ्यर्थी जो है उत्तराखंड राज्य का मूल निवासी या स्थायी निवास प्रमाण पत्र धारक हो। अब ऐसे कैंडिडेट होते हैं जो बाद में जाके उत्तराखंड में बस गए हों, तो ऐसे कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकेंगे। स्थायी निवास प्रमाण पत्र जो है वो चाहिए। साथ में एक और चीज है, गै में देखें, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परिधि के बाहर समूह गै के सीधी भर्ती के पदों पर भर्ती हेतु आवेदन करने के लिए वही अभ्यर्थी पात्र होगा जिसने अपनी हाई स्कूल और इंटरमीडिएट या इनके समकक्ष स्तर की शिक्षा उत्तराखंड राज्य में स्थित मान्यता प्राप्त संस्थानों से उत्तीर्ण की हो। आवेदन शुल्क जो है कितना रहेगा? जनरल कैटेगरी 300 यहाँ पर रुपए लगेंगे आपके आवेदन के लिए। S C S T E W S डेढ़ सौ रुपए लगेंगे। उत्तराखंड के दिव्यांग अभ्यर्थी डेढ़ सौ रुपए लगेंगे और उत्तराखंड के अनाथ तो कोई फीस नहीं है। तो लिंक आप लोगों को शेयर किया जाएगा ताकि जो भी उत्तराखंड के निवासी हैं, जो भी कैंडिडेट, वो बिल्कुल यहाँ पर आवेदन आराम से कर सकेंगे। परमानेंट vacancy है, 1544 पोस्ट आए हैं। तो सबसे पहले जो है मेन वेबसाइट पर आएंगे, government of Uttarakhand India, Uttarakhand subordinate service selection board commission. यहाँ पर जो है आप लोग अगर आवेदन करना चाहेंगे तो सबसे ऊपर है रिक्रूटमेंट इंफॉर्मेशन, इंस्ट्रक्शन दिए हैं पहले, उसके बाद जो है एप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है और आप यहाँ पर जो है आवेदन कर सकते हैं। नोटिफिकेशन के लिए यहाँ पर आप देखें, पदनाम सहायक अध्यापक एलटी माध्यमिक शिक्षा विभाग उत्तराखंड में रिक्त पदों के विज्ञापन हेतु क्लिक करें, ठीक है। इस पर क्लिक करके जो है आप लोग नोटिफिकेशन पूरा देख सकते हैं। काफी लंबा नोटिफिकेशन है, जो भी आवेदन करना चाहेंगे ध्यान से पहले पढ़ेंगे। Thank you.